चलिए सभी को गुड इवनिंग। तो आज हम लोग पढ़ेंगे kinetic theory of gases. Kinetic theory of gases, Hindi में इसको बोल सकते हैं आप गैस का गति या फिर गैस का गतिज सिद्धांत। तो देखिए काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में हम लोग क्या पढ़ते हैं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस में हम लोग क्या पढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये जो काइनेटिक वर्ड है इसका मतलब क्या होता है, काइनेटिक वर्ड जो है इसका क्या मतलब है? तो काइनेटिक वर्ड जो ये गति से संबंधित है। किससे संबंधित है? गति से संबंधित है। और <clears throat> theory का मतलब हो गया सिद्धांत, यानी कि गैसों की गतिक सिद्धांत। तो गैसों की गतिज कहने का मतलब क्या है कि देखिए कोई भी, या फिर थोड़ा सा आप यहां पर आइए, जैसे अगर किसी भी मैटर की अगर हम बात करते हैं, कोई भी मैटर है, कोई भी पदार्थ है, तो ये कैसे बना हुआ है? कोई भी मैटर जो है ये कैसे बना हुआ है बताइए। ये छोटे छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? एटम। जिसको क्या बोलते हैं? एटम। एटम का मतलब हो गया परमाणु। तो कोई भी मैटर हो, मैटर का मतलब कोई भी, चाहे सॉलिड हो, चाहे आपका लिक्विड हो, सॉलिड हो, लिक्विड हो या फिर गैस हो, ये सब के सब कैसे बने हुए हैं? तो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हुए हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं एटम। हाँ, सरफेस टेंशन कंप्लीट हो गया। तो देखिए कोई भी हो, सॉलिड, लिक्विड या गैस, ये कैसे बने हुए हैं? ये छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हुए हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं एटम। अब यहाँ पर एक बात समझेंगे। चलिए मान लेते हैं कि ये सॉलिड है और ये लिक्विड है और ये क्या है? गैस है। तो सॉलिड, लिक्विड और गैस की अगर हम बात करें तो चाहे कोई भी हो, सॉलिड, लिक्विड या गैस, ये कैसे बने हुए? तो ये छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हुए हैं, जिस पार्टिकल को हम लोग क्या कहते हैं? एटम कहते हैं। लेकिन सॉलिड की अगर हम बात करें तो ये एटम क्या होते हैं? क्लोजली पैक्ड होते हैं, यानी कि जो एटम है ये काफ़ी पास पास होते हैं। ये सॉलिड के एटम्स क्या होंगे? काफ़ी पास पास होते हैं, यानी कि इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस इनमें काफ़ी कम होता है, जिसके कारण इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है ये काफ़ी अधिक होती है। लेकिन अगर यही लिक्विड की हम बात करें तो लिक्विड में जो एटम्स हैं इनके बीच सा क्या है? डिस्टेंस है। ये थोड़े दूरी पर अपने आप को अरेंज किए हुए रहते हैं।
इस प्रकार से। लेकिन अगर गैस की हम बात करें तो यहाँ पर जो एटम के बीच का डिस्टेंस ये और अधिक होगा। एक एटम आपका यहाँ पर है तो एक मान लीजिए इधर है, तो एक मान लीजिए इधर है, एक मान लीजिए इधर है, एक मान लीजिए इधर है, एक इधर है, एक इस प्रकार से है, ठीक। तो सबसे ज़्यादा इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस किसमें होगा, सॉलिड में, लिक्विड में या फिर गैस में? गैस में। अब देखिए <clears throat> जब एटम के डिस्कवरी की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले बताइए कि एटॉमिक थ्योरी कब आया। तो अगर हम एटॉमिक थ्योरी की बात करें, यानी कि परमाणु सिद्धांत की अगर हम बात करते हैं, परमाणु सिद्धांत की अगर हम बात करें तो ये आया, सॉरी ये दिया गया है जॉन डाल्टन के द्वारा। ये जॉन डाल्टन के द्वारा दिया गया है और कब दिया गया तो 1808 में। यानी कि डाल्टन साहब आए और 1808 में एक थ्योरी लेकर के आए, जिस थ्योरी को हम लोग क्या बोलते हैं, एटॉमिक थ्योरी, जिसमें ये बताते हैं कि कोई भी मैटर है, कोई भी पदार्थ है, वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है और एटम ही जो है ये स्ट्रक्चरल और फंडामेंटल यूनिट है किसी भी मैटर का, ठीक। किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो पार्ट पार्टिसिपेट करता है वो एटम ही होता है। तो इन सारी बातों को बताया तो ये एटॉमिक थ्योरी लेकर के आए। तो 1808 में जो है हम लोग एटम के बारे में जानना शुरू कर दिए। इसके बाद आई काइनेटिक थ्योरी, इसके बाद आई काइनेटिक थ्योरी, इसके बाद आई काइनेटिक थ्योरी, यानी कि गतिक सिद्धांत या फिर गतिज सिद्धांत भी आप बोल सकते हैं। और ये काइनेटिक थ्योरी कब आई? ये काइनेटिक थ्योरी आया 1873 में। अब वैज्ञानिक का नाम क्या है? तो यहाँ पर कई सारे वैज्ञानिकों का अथक प्रयास रहा, लेकिन जो फाइनली सफलता मिली वो बोल्ट्जमैन जैसे लोगों को ही मिली। एक बोल्ट्जमैन साहब और भी साइंटिस्ट हैं, आगे बताएंगे। तो ये फाइनली आया 1873 में। अब ये काइनेटिक थ्योरी क्या कहता है कि कोई भी एटम है, मतलब सॉरी कोई भी अगर मैटर है तो वो छोटे-छोटे एटम से मिलकर बना हुआ है। चलिए, तो कोई भी जो है, कोई भी जो मैटर है ये छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है। और जब छोटे-छोटे पार्टिकल्स की हम बात करते हैं तो क्या ये एटम रेस्ट में है या फिर मोशन में? तो काइनेटिक थ्योरी ये बात बताती है कि कोई भी मैटर जो है ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बना हुआ है, जिसको हम लोग बोलते हैं एटम। और एटम रेस्ट में नहीं होते, बल्कि एटम किस में होते हैं? तो एटम मोशन में होते हैं। एटम किस में होते हैं? मोशन में। तो चाहे सॉलिड के एटम की हम बात कर लें, लिक्विड के एटम की बात कर लें या फिर गैस के एटम की बात कर लें, तो सभी मैटर कोई भी हो, सॉलिड, लिक्विड या गैस, इनके एटम्स जो हैं किसमें हैं? मोशन में है। लेकिन अगर इंटरसेलुलर स्पेस।
सॉरी इंटरसेलुलर नहीं, अगर हम यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस की अगर हम बात करें, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस, क्योंकि सेलुलर बर्ड माइंड में इसलिए आ गया, सुबह सुबह जो है आज सेल वगैरह पढ़ा रहे थे तो वहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस आ रहा था, तो यहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस नहीं, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस। तो सबसे ज्यादा इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस किसमें है? गैस में। तो एटम का जो वाइब्रेशन होगा, एटम का जो मोशन होगा, ये सबसे ज्यादा किसमें होगा? ये सबसे ज्यादा होगा, सबसे ज्यादा होगा गैस में। सबसे ज्यादा किसमें होगा? गैस में, क्योंकि सबसे ज्यादा स्पेस किसमें है? गैस में। तो इसीलिए काइनेटिक थ्योरी जो बनी, वो काइनेटिक थ्योरी किसके लिए बनी है? वो काइनेटिक थ्योरी गैस के लिए बनी है, और इसीलिए हम लोग काइनेटिक थ्योरी किसका पढ़ते हैं? गैस का पढ़ते हैं। तो चलिए, चैप्टर का नाम है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस, और इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं कि कोई भी अगर एक कंटेनर हम ले लें और उसमें गैस के कुछ मॉलिक्यूल्स को भर दें, तो वो मॉलिक्यूल्स रेस्ट में नहीं रहते हैं, बल्कि वो रैंडम मोशन में रहते हैं, और सबसे ज़्यादा रैंडमनेस गैस में ही होती है। वैसे अगर इस पेन की भी बात करें तो ये भी छोटे-छोटे एटम से मिलकर बना हुआ है, और इसके भी एटम किसमें वाइब्रेशन में है, इसके भी एटम किसमें है, किसमें है, मोशन में है। चलिए, तो गैस के काइनेटिक थ्योरी की अगर हम बात करें तो आइए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि सभी पदार्थ अणुओं से बने हैं, यानी कि जितने भी मैटर आप देखते हैं ये सबके सब मॉलिक्यूल से बने हुए, छोटे-छोटे पार्ट से बने हुए हैं, जिसको हम एटम, परमाणु या फिर अणु का नाम देते हैं। गैस के अणु तीव्र और सतत गति की अवस्था में होते हैं, यानी कि गैसियस मॉलिक्यूल्स जो भी है इनकी रैंडमनेस सबसे ज्यादा है, यानी कि काफी तेजी से क्या करेंगे, वाइब्रेट करेंगे, ठीक है, और <clears throat> सतत गति में होते हैं, यानी कि रैंडम, मतलब ये भी नहीं कि वाइब्रेशन करने का एक डायरेक्शन फिक्स है, जिसको जिधर मन करेगा उधर मूव करेगा। जैसे इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पर बनाए हैं, देखिए एक मॉलिक्यूल्स का मोशन नीचे की ओर है, दूसरे का लेफ्ट में है, एक राइट में है, किसी का नीचे किसी का ऊपर, तो इस प्रकार से हर डायरेक्शन में और किसी भी डायरेक्शन में अगर मोशन हो रहा हो तो इसको हम बोलते हैं रैंडम मोशन। तो इसकी रैंडमनेस सबसे अधिक है किसकी, गैस की, ठीक। तो हम लोग क्या देखें कि सभी पदार्थ अणुओं से बने हैं और गैस के अणु तीव्र और सतत गति की अवस्था में होते हैं। नेक्स्ट, उनका वेग तापमान पर निर्भर करता है, यानी कि किसी भी मॉलिक्यूल्स का, किसी भी एटम का जो रैंडमनेस है वो किस पर डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पर। जितना ज़्यादा टेम्परेचर को हम बढ़ाएंगे रैंडमनेस उतनी अधिक बढ़ेगी, और जितना टेम्परेचर को हम घटाएंगे रैंडमनेस उसी हिसाब से घटती चली जाएगी। नेक्स्ट, इस आणविक गति का उपयोग करके गैस के विभिन्न गुणों जैसे कि दबाव, तापमान, ऊर्जा आदि को समझाया जा सकता है। अब ये जो मॉलिक्यूलर मूवमेंट आप देख रहे हैं किसके लिए, गैस के लिए, तो इसकी हम स्टडी करेंगे।
मॉलिक्यूलर मूवमेंट की, जो गैस की मॉलिक्यूलर मूवमेंट है, इसकी हम स्टडी करेंगे और इसमें क्या समझेंगे तो गैस का जो भी प्रॉपर्टीज है, जैसे गैस में क्या होगा, प्रेशर होगा, गैस का टेम्परेचर होगा, गैस के पास एनर्जी होगी, तो प्रेशर, टेम्परेचर, एनर्जी, ये सब जो प्रॉपर्टीज जो गैस से संबंधित है उसकी स्टडी हम यहाँ पर करने वाले हैं। इसीलिए इस सिद्धांत को गैसों का गतिज सिद्धांत कहा जाता है। इसलिए जो सिद्धांत आप देख रहे हैं इसको हम लोग क्या कहेंगे, गैसों का गतिज सिद्धांत कहेंगे। हाँ ठीक है, वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर। चलिए, तो उम्मीद करते हैं कि काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस यानी कि गैसों की गतिक सिद्धांत का एक ब्रीफ आइडिया आपको मिला होगा। हम लोग क्या करेंगे, गैस के मॉलिक्यूल्स का स्टडी करेंगे और इसके हिसाब से गैस का जो भी प्रॉपर्टी जैसे प्रेशर है, टेम्परेचर है, वॉल्यूम है, एनर्जी है, इन सारी चीज़ों को डिफाइन करने का प्रयास करेंगे। <coughs> लेकिन सबसे पहले जब हम गैस की बात करते हैं तो गैस दो प्रकार के होते हैं, एक रियल गैस और दूसरा आइडियल गैस। तो रियल गैस और आइडियल गैस, देखिए दोनों में क्या डिफरेंस होता है। देखिए हम लोग अपने लाइफ में आइडियल बनना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, आइडियल, एक आदर्श व्यक्ति बनना चाहते हैं, लेकिन बन नहीं पाते हैं। और अगर किसी भी चीज़ को तुलना करते हैं तो किसी आइडियल चीज़ों से ही तुलना करते हैं। ठीक, कभी आप अपने बच्चों को कहेंगे कि यार देखो चालीस परसेंट नंबर लेकर के आए हो तुम, साठ परसेंट नंबर लाए हो, वाह तुम्हारा क्या नंबर है। जब भी आप कहेंगे साठ परसेंट लाएगा तो आप कहेंगे कि अरे उसको देखो सत्तर परसेंट लाया है। और जो सत्तर परसेंट लाया है उसके घर वाले कहेंगे कि अरे बगल वाले से कुछ सीखो, देखो अस्सी परसेंट लाया है। और जो अस्सी परसेंट लेकर के आएगा, ठीक है, अब उनसे लोग पूछेंगे यार देखो थोड़ा बगल में रह करके सीखो, नब्बे परसेंट नंबर लाया है, नब्बे परसेंट नंबर। तो आइडियल जो है, मतलब आइडियल किसको बोलते हैं, आदर्श व्यक्ति, ठीक है। तो यहाँ पर गैस भी दो प्रकार का है, एक आइडियल और एक रियल। तो यहाँ पर हम लोग किसकी चर्चा करेंगे, आइडियल गैस की चर्चा करेंगे। और आइडियल गैस की चर्चा क्यों करते हैं ये भी आपको बताएंगे। अब एक कहानी आपको कहते हैं, यहीं पर वर्धमान कंपाउंड में एक स्टूडेंट को हम पढ़ाए थे नाइन्थ से, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ भी हमको, हम उनको आधा पढ़ाए थे, ठीक। सेंट जेवियर के स्टूडेंट थे, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ पूरा पढ़ाए। इलेवेंथ पूरा इसलिए पढ़ाए क्योंकि बेसिक थोड़ा सा, मतलब बेसिक तो ठीक था, क्योंकि टेंथ में बहुत अच्छा नंबर भी लाए, 98.7% के आसपास उनका मार्क्स था। इसके वजह से दो स्कूल में अप्लाई भी की, एक डीपीएस बोकारो करें, डीपीएस जो है आपका रांची और दूसरा डीएवी श्यामली। तो डीएवी श्यामली में रिजल्ट नहीं हुआ। अब पता नहीं एग्जाम दिए और इतना टैलेंट अगर किसी के पास है तो रिजल्ट ना हो, ये बात तो हम नहीं मानते, लेकिन वहाँ पर थोड़ी सी पारदर्शिता नहीं है। पारदर्शिता कहने का मतलब कि अगर आप एग्जाम ले रहे हैं तो उसका रिजल्ट दीजिए कि आपका इतना नंबर आया, हम इतना नंबर पर उठाएं इसलिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो वो सब कुछ, वो सब चीज़ जो है कुछ नहीं वो शो करता, सीधे मेरिट लिस्ट बनाता है कि इतने लोगों का ही सिलेक्शन हुआ, अब क्यों आप बाहर हुए उसकी कोई रीजन वो देता भी नहीं है। लॉकडाउन का पीरियड था, डीपीएस <clears throat> रांची का जो एडमिशन का प्रोसेस उस समय चल रहा था वो था कि आपको समय दे दिया जाता पहले कि आज आपको जो है साढ़े नौ के बीच में केमिस्ट्री के टीचर आपसे इंटरेक्ट करेंगे और आपसे कुछ सवाल पूछेंगे और दस मिनट तक टीचर आपसे फ़ोन पर बात करते और दस पंद्रह क्वेश्चन पूछ लेते और उसके हिसाब से जो है वो अपना मार्किंग करते और उसके हिसाब से मेरिट लिस्ट बना था। तो खैर इनका डीपीएस रांची में सिलेक्शन हो गया। इसके बाद इलेवेंथ में हम पढ़ाए, पूरा ट्वेल्थ भी पढ़ा और फिर हम आधा से जब पार कर दिए तो फिर हम छोड़ दिए कि भाई अब आप प्रैक्टिस कीजिए, चूँकि अब <clears throat> खुद से पढ़िए आपका इतना लेवल हो गया। और ब्रदर्स एकेडमी में एडमिशन भी हम करा दिए थे जो बगल में था। और वहाँ से निकले पढ़ करके तो पहला अटेम्प्ट में समझिए कि आईआईटी भी क्वालिफाई कर गए। और अभी जो है यहाँ मुंबई <clears throat> मतलब आईआईटी मुंबई जो है वहाँ से एरोडायनेमिक्स <clears throat> कर रहे हैं, इंजीनियरिंग एरोडायनेमिक्स से। और <clears throat> मतलब अभी रोबोट वगैरह बनाने का काम चल रहा है, अभी आए हुए थे तो हम उनसे मिलने भी गए थे अभी दो दिन पहले। अब देखिए वो जब रहते थे अपने बगल में तो क्रिकेट भी खेलते थे अपने गली में। तो एक आदमी उसी मोहल्ले में एक दिन पूछे कि बाबू तुम कहाँ रहते हो? तो बोले मुंबई रहते हैं अंकल। मुंबई में क्या करते हो? तो एरोडायनेमिक्स से इंजीनियरिंग कर रहे हैं आईआईटी मुंबई में। तो उसको बिलीव नहीं हुआ, तो लगा कि झूठ बोल रहा है। जाके अगल बगल सब लोग से पूछा पूछा तो एक दो लोग बताया कि नहीं सही में मतलब कि आईआईटी मुंबई में गया है, एरोडायनेमिक्स इंजीनियरिंग कर रहा है। अब वो आदमी इसको स्पेशल धन्यवाद देने के लिए आया, बोला अरे हमको तो विश्वास ही नहीं हुआ, लेकिन हमको फिर सबसे पूछे तो पता चला कि तुम पहली बार में ही निकाले हो, इसलिए हम तुमको घर से स्पेशल धन्यवाद देने के लिए आए हैं। तो अब क्या होगा, वो आइडियल हो गया अपने मोहल्ले के लिए, सब लोग उसी सब कंपेरिजन करना शुरू कर देंगे। क्या बात समझ में? तो देखिए गैस अगर है तो गैस के अंदर रैंडमनेस है, तो इसके बीच कुछ मॉलिक्यूल्स के बीच में फ्रिक्शन भी होगा। तो हम लोग इन सब चीज़ों को नेग्लेक्ट करके चलेंगे और यहाँ पर जो भी गैस की हम बात करेंगे आइडियल गैस की बात करेंगे, रियल गैस की बात केमिस्ट्री में हम लोग करते हैं। तो चलिए काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस को पढ़ने से पहले कुछ एजम्पशन भी आपको याद रखने हैं <clears throat> और एजम्पशन से एग्जाम में सवाल भी आते हैं, ध्यान रखिएगा। तो देखिए एजम्पशन क्या है, तो सबसे पहले gases have negligible force of molecular interaction. Gas के जो भी मॉलिक्यूल्स होंगे तो इनके बीच में इंट्रैक्शन भी होगा, यानी कि आकर्षण का भी बल लगेगा। तो इसको हम बोलेंगे, देखिए वैसे तो यहाँ पर रिपल्सन का फोर्स लगता है, अट्रैक्शन का फोर्स वीक हो जाता है, रिपल्सन का फोर्स ज्यादा है, तभी गैस रैंडमनेस में रहते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर अगर थोड़ा बहुत अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है भी तो उसको हम क्या करेंगे, नेग्लिजिबल मान करके चलेंगे। यानी कि आपको ये मानना है कि गैस के अंदर, जैसे देखिए यहाँ पर एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर कई सारे गैस के मॉलिक्यूल्स भरे हुए हैं, तो आपको ये मान करके चलना है कि जितने भी गैस के मॉलिक्यूल्स हैं इनके बीच में कोई भी अट्रैक्शन का फोर्स नहीं लग रहा है। नेक्स्ट, They have no shape and size and can not be contained in vessels of any shape and size. देखिए इनकी कोई शेप और साइज जो है क्या है, फिक्स नहीं है, और इसको किसी भी and can be contained in vessels of any shape and size, आप इसको किसी भी शेप और साइज के कंटेनर में रख सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा नहीं है कि अगर हमको गैस को रखना है तो सिलेंड्रिकल कंटेनर को ही लेंगे, स्फेरिकल कंटेनर ही लेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं, किसी भी टाइप के कंटेनर में आप इसको रख सकते हैं। तो gases expands indefinitely and uniformly to fill the available space by considering that gas are made up of atomic particles. देखिए अब गैस को आप जिस भी कंटेनर में डाल दीजिएगा उसी हिसाब से ये क्या करेगा, फैल जाएगा और <clears throat> स्पेस को ऑक्यूपाई करेगा। जैसे अगर हम इस रूम की ही बात करते हैं तो इस रूम में गैस के मॉलिक्यूल्स क्या हैं, पूरे भरे हुए हैं, और गैस के मॉलिक्यूल्स के पास इतना अधिक रैंडमनेस है, ये इतने दूर दूर पर अगर फैले हुए हैं कि अगर आप चाहेंगे तो एक छोटा सा डब्बा लीजिए और उसमें सारे गैस के मॉलिक्यूल्स को पकड़ पकड़ करके आप बंद कर दे सकते हैं, इतना इनके बीच का डिस्टेंस होता है। Next, many scientist like Boyle's, Newton's try to explain the behaviour of gases. अब गैस का जो व्यवहार है, गैस की जो बिहेवियर है, इसको समझने के लिए और समझाने के लिए कई सारे वैज्ञानिकों का शुरुआत से ही अथक प्रयास रहा, जिसमें बॉयल साहब का भी प्रयास रहा, गैस लॉ इनके नाम से आया है। इसके अलावा न्यूटन साहब भी काफी अधिक प्रयास किए, ठीक, और इनको फिजिक्स का फादर भी बोला जाता है। हालाँकि इनको <clears throat> इनकी सबसे अधिक सफलता कहाँ पर रही है, तो ग्रेविटेशन के खोज के लिए, और मैथमेटिक्स में जो आप कैलकुलस पढ़ते हैं तो कैलकुलस भी न्यूटन साहब का ही दिया हुआ है। Next, but the real theory was developed by developed in the nineteen century, जैसे आपको बता रहे थे 1873। ये समय कब का है, 19वीं शताब्दी का समय है, ठीक। तो ये सारे वैज्ञानिक बॉयल्स और न्यूटन साहब जैसे वैज्ञानिक तो इस पर अथक प्रयास किए, लेकिन फाइनली जो थ्योरी, रियल गैस की जो थ्योरी फाइनली डेवलप की गई वो किनके द्वारा की गई, तो 19वीं शताब्दी में मैक्सवेल और बोल्ट्जमैन जैसे वैज्ञानिकों के द्वारा की गई। अभी आपको बता भी रहे थे कि बोल्ट्जमैन जैसे लोगों की सफलता मिली। In this chapter we shall study some of this features like kinetic theory. अब इस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है कि काइनेटिक थ्योरी से रिलेटेड क्या-क्या फीचर्स है, इसको हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। हाँ बिल्कुल, गैस में इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस ज्यादा है, आप इसको कंप्रेस कर सकते हैं आसानी से। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एजम्पशन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले गैस परमाणुओं और अणुओं से बनी होती है। कोई भी गैस है तो इसमें क्या है, एटम्स हैं और मॉलिक्यूल्स हैं। अब जैसे गैस की ही अगर हम बात करें तो कुछ गैस मोनोएटॉमिक होते हैं, कुछ गैस डाई एटॉमिक होते हैं, कुछ गैस पॉलीएटॉमिक भी होते हैं। जैसे अगर हम बात करें हीलियम, तो हीलियम कैसा गैस है, डाइएटोमिक। मोनोएटॉमिक, हीलियम कैसा गैस है? मोनोएटॉमिक। आर्गन की अगर हम बात करें तो आर्गन कैसा गैस है? मोनोएटॉमिक है। क्रिप्टन की अगर हम बात करें मोनोएटॉमिक, नियोन की अगर हम बात करें मोनोएटॉमिक, जेनॉन की अगर हम बात करें मोनोएटॉमिक, रेडॉन की अगर हम बात करें मोनोएटॉमिक। यानी कि पीरियोडिक टेबल में जो आप ग्रुप 18 में जितने भी एलिमेंट्स देखते हैं उनको इनर्ट गैस कहा जाता है। और उसमें कौन कौन आता है? Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो ये सब गैस अगर हम हीलियम को छोड़ दें तो हीलियम के बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होता है, बाकी जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हैं एलिमेंट्स इनके बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होती है। और एटम्स के स्टेबिलिटी के लिए क्या होता है कि एटम्स को हम तभी स्टेबल कह पाते हैं जब उनकी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो। कुछ एलिमेंट्स को छोड़ करके अगर दो भी है तो कुछ लोग डुप्लेट ही बनाते हैं, जिनके पास एक ही सेल है वो डुप्लेट ही बनाएंगे। बाकी अगर दो सेल है तो बाहरी कक्षा में अगर आठ इलेक्ट्रॉन है किसी एलिमेंट्स का तो हम बोलेंगे तो हम बोलेंगे कि वो जो है क्या है, स्टेबिलिटी का मतलब कि इनके बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, आठ। तो ये सब स्टेबल है। लेकिन अगर हम बात करें, देखिए H two O two, ठीक है, एन टू, तो ये सब कैसा है, डाई एटॉमिक गैस है, ठीक। अब जैसे हाइड्रोजन कभी भी अकेला नहीं रह सकता, जब भी रहेगा ये दो हाइड्रोजन आपस में मिल करके ही रहेगा। हाइड्रोजन जब भी एग्जिस्ट करेगा H2 के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, ऑक्सीजन जब भी एग्जिस्ट करेगा O2 के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, तो ये डाई एटॉमिक गैस के श्रेणी में आ जाएगा। किसके श्रेणी में? डाई एटॉमिक गैस के श्रेणी में आएगा। नेक्स्ट, <clears throat> तो अगर सिंपल इस प्रकार का हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, तो इसको हम बोलेंगे कि ये सब एटम्स हैं। ये सब क्या हैं? एटम्स हैं। और जब दो एटम्स आपस में मिलते हैं तो इसी को हम क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल्स। जबकि H two, O two, N two, ठीक है, तो ये सब क्या कहे जाएंगे? तो ये सब कहे जाएंगे मॉलिक्यूल्स। तो गैस या तो एटम्स के फॉर्म में होंगे या फिर मॉलिक्यूल्स के फॉर्म में होंगे। नेक्स्ट, सामान गैसों के अणु सभी प्रकार से द्रव्यमान आकार, द्रव्यमान आकार में समा-, समान होते हैं। मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर आप किसी कंटेनर में हाइड्रोजन गैस को भर रहे हैं, ठीक, तो जितने भी हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स होंगे <clears throat> किसी कंटेनर में अगर आप <clears throat> hydrogen gas को भर रहे हैं तो जितने भी हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स होंगे उन सबका मास क्या होगा? सेम होगा। सबका साइज भी क्या होगा? सेम होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर एक कंटेनर में हम हाइड्रोजन गैस को भरे हैं तो सबका मास अलग-अलग होगा, नहीं, सबका मास क्या होगा? सेम होगा।
नेक्स्ट, अणु लगातार सीधी रेखा में या साथ ये मतलब कि <clears throat> यादृच्छिक गति में होते हैं, मतलब कि रैंडम मोशन में होंगे स्ट्रेट लाइन के अलोंग। मतलब कि कहने का मतलब कि अगर किसी कंटेनर में गैस का मॉलिक्यूल्स है तो इसको जिधर मन करेगा उधर ये रैंडमली मूव करेगा, किसी फिक्स डायरेक्शन में मूव नहीं करेंगे। नेक्स्ट कहता है कि आपस में और कंटेनर की दीवार के बीच गैस के अणुओं की सभी टक्कर प्राकृतिक में लोचदार है। अब गैस का मॉलिक्यूल से तो एक कंटेनर से भी क्या करेगा, टकराएगा। जैसे देखिए टकराएगा, जैसे यहां पर इस फिगर में आप देख सकते हैं, यहां पर एक गैस का मॉलिक्यूल्स आप देख लीजिए, यहां पर ये आया कंटेनर से टकराया, रैंडम मोशन में था, आया कंटेनर से ये खट से टकराया, तो टकराने के बाद ये वापस लौटा। तो अगर कॉलिजन हो रहा है, कॉलिजन कहां पर हो सकता है, या तो मतलब एटम एटम के बीच में कॉलिजन हो जाए, एटम एटम के बीच में टक्कर हो जाए, या फिर कोई गैसियस एटम या फिर कोई गैसियस मॉलिक्यूल्स जिस कंटेनर में रखे हुए हैं इसके वॉल से टकराएं। तो टकराएंगे तो इनका कॉलिजन कैसा होना चाहिए, इलास्टिक होना चाहिए। और इलास्टिक कॉलिजन जब भी हम कहते हैं, <clears throat> देखिए अगर बात हम इलास्टिक कॉलिजन की करें, इलास्टिक कॉलिजन की जब भी हम बात करें तो इसका मतलब हुआ कि जो इनिशियल मोमेंटम आप ले रहे हैं वो फाइनल मोमेंटम के बराबर होना चाहिए। इसका आगे चल करके यूज भी आएगा। जब हम लोग गैस का प्रेशर निकालेंगे तो वहां पर इस चीज का यूज आएगा कि गैस के मॉलिक्यूल्स की कॉलिजन इलास्टिक होती है, यानी कि टकराने के पहले का जो मोमेंटम होगा और टकराने के बाद का जो मोमेंटम होगा ये दोनों क्या होगा, आपस में बराबर होगा। नेक्स्ट, गैस का दबाव कंटेनर की दीवार के साथ अणुओं के टकराने के कारण होता है। अब देखिए गैस के अंदर प्रेशर क्यों है, अगर कोई पूछे कि गैस के अंदर प्रेशर क्यों है, तो प्रेशर गैस के अंदर इसीलिए है क्योंकि <clears throat> जो भी गैसियस मॉलिक्यूल्स हैं ये दीवार के साथ लगातार क्या कर रहे हैं, टकरा रहे हैं, और दीवार पर जाकर के टकरा रहा है मतलब कि ये एरिया पर फोर्स लगा रहा है, और force acting on unit area is called pressure. अब जैसे मान लीजिए कि ये हमारा एक कंटेनर का वॉल था, इस पर एक गैस का मॉलिक्यूल्स आया और ये आ करके यहाँ पर खट से क्या हुआ, टकराया। तो टकराया तो ये एक एरिया पर क्या किया, फोर्स लगाया। एरिया पर जब फोर्स लगाया तो यहाँ पर बताइए प्रेशर जो है जनरेट होगा कि नहीं, यहाँ पर प्रेशर भी जनरेट होगी। तो गैस के अंदर प्रेशर का कारण क्या है, प्रेशर कैसे है, तो गैस के जो भी मॉलिक्यूल्स हैं ये कंटेनर से आकर के लगातार क्या कर रहे हैं, टकरा रहे हैं, इसी कारण गैस के अंदर क्या जनरेट होगी, प्रेशर जनरेट होती है। तो फटता नहीं है बैलून में, अगर हवा भरते जाइएगा भरते जाइएगा तो बैलून फटता है कि नहीं, क्यों, हाई प्रेशर के कारण। ठीक, <clears throat> हाँ, अगर कंटेनर उसको नहीं बर्दाश्त कर पाएगा तो वो क्या हो जाएगा, फट जाएगा फिर। नेक्स्ट, दबाव प्रति इकाई क्षेत्र में अणुओं के टकराव की संख्या के सीधे अनुपातिक होते हैं, मतलब कि जितना ज्यादा कॉलिजन होगा उतना ज्यादा प्रेशर जनरेट होगा कहां पर, गैस के अंदर। चलिए, तो ये कुछ कंजम्पशन थे जो आपको याद रखने हैं। और भी कंजम्पशन है, देखिए क्या है कि गैस की गतिज ऊर्जा केवल और केवल तापमान पर निर्भर करती है। मतलब कि गैस का जो कॉलिजन है, गैसियस मॉलिक्यूल्स के बीच, गैसीय अणुओं के बीच की जो टकराव है, ये किस पर निर्भर करती है? ये निर्भर करती है सिर्फ और सिर्फ तापमान पर। ये सिर्फ और सिर्फ किस पर निर्भर करेगी? तापमान पर। इसके अलावा देखिए, गैस की प्राकृतिक पर निर्भर नहीं करती है, मतलब कि गैस का नेचर क्या है इस पर डिपेंड नहीं करेगा। प्रेशर किस पर सिर्फ डिपेंड करेगा कि गैस जो है इसका टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर क्या है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, गैस के कब्जे वाले आयतन की तुलना में गैस के अणु का वास्तविक आयतन नगण्य होगा, यानी कि the actual volume of gaseous molecule is negligible when compare to volume of occupied gas. मतलब कहने का यह है कि आपके <clears throat> पास एक कंटेनर है और उस कंटेनर में आप ढेर सारे गैस को भरे हैं, तब वो वॉल्यूम को ऑक्यूपाई करेगा। तो उस ऑक्यूपाइड वॉल्यूम की तुलना में अगर एक गैस के मॉलिक्यूल्स के वॉल्यूम की अगर हम बात करेंगे तो उसको हम नेग्लेक्ट करके चलेंगे, उसको हम नगण्य मान करके चलेंगे। जैसे समझिए कि आपके पास एक हज़ार रुपया है, आपके पास एक हज़ार रुपया है और आपके पास भी एक हज़ार रुपया है और मेरे पास एक रुपया है, तो आप लोग की तुलना में हम नेग्लिजिबल हैं कि नहीं? नहीं। अरे आपके पास एक हज़ार रुपया है, मेरे पास एक रुपया है, तो आपके पैसे की तुलना में नेग्लिजिबल हो गए हम। अब आप लोग जाएंगे समोसा खाने के लिए, सात रुपया लगेगा, दस रुपया लगेगा, और मेरे पास एक ही रुपया है, तो हम खा पाएंगे? नहीं खा पाएंगे। ठीक, तो उसी प्रकार से किसी कंटेनर में, किसी कंटेनर में जो गैस भरे हुए हैं उनकी जो वॉल्यूम होगी, अगर उसके कंपैरिजन में हम एक मॉलिक्यूल्स के वॉल्यूम की बात करें तो उसको हम नेग्लिजिबल मान करके चलेंगे, नगण्य मान करके चलेंगे। नेक्स्ट, अणुओं के बीच कोई अंतर आणविक आकर्षण बल नहीं होता, यानी कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहां पर नहीं होगा। रिपल्सन का फोर्स होगा, अट्रैक्शन का फोर्स यहां पर नहीं होगा। गुरुत्वाकर्षण उपेक्षित है, यानी कि ग्रेविटी is neglected, यानी कि अगर कंटेनर में गैस का मॉलिक्यूल्स है तो यहाँ पर हम ग्रेविटी को हटा देंगे, जबकि ऐसा होगा क्या? नहीं होगा, ग्रेविटी तो लगेगी लगेगी। तो अगर ग्रेविटी भी एक्ट करेगी तो हम बोलेंगे कि ये गैस रियल है, लेकिन अगर हम ग्रेविटी को हटा करके बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि गैस कैसा है, आइडियल है। ठीक, ये सब जो एजम्पशन की हम बात कर रहे हैं ये सब आइडियल गैस के एजम्पशन के रिस्पेक्ट में हम बात कर रहे हैं, और ये जितने भी पॉइंट्स हैं ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एक एक नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहां से बनने का चांस अधिक होता है। नेक्स्ट, गैस के अणु नगण्य आयतन के छोटे कठोर गोले होते हैं, यानी कि गैस का जो भी मॉलिक्यूल्स होगा आप उसको मानेंगे कि इसका आयतन नगण्य है, यानी कि वॉल्यूम इसका नेग्लिजिबल होगा और साथ ही साथ ये छोटे छोटे होंगे और ये कठोर यानी कि रिजिड स्फीयर के फॉर्म में होंगे। अगर रिजिड नहीं होगा तो ये फिर टकराएगा तो फिर इसकी कॉलिजन इलास्टिक कैसे होगी? टकराने के बाद ये वापस लौट रहा है कंटेनर से, इसका मतलब कि इसके अंदर रिजिडिटी है, ये क्या है, कठोर है, ऐसा आपको मान करके चलना है। ठीक, चलिए अब गैस की अगर हम बात करें, आइडियल गैस लॉ यानी कि आदर्श गैस का नियम, तो अब यहाँ पर गैस लॉ की अगर हम बात करें, <clears throat> देखिए गैस लॉ की अगर हम बात करते हैं, गैस लॉ की अगर हम बात करते हैं तो गैस के संदर्भ में अलग-अलग वैज्ञानिक आए और अपना अपना कुछ नियम बताते चले गए। चलिए तो अगर गैस लॉ की हम बात करें, देखिए आप लोग नोट्स के पीछे बहुत ज़्यादा भागते हैं और नोट्स और पीडीएफ से पढ़ाई होता ही हमको बताइए। नोट्स अपना बनाइए, खुद का नोट्स बनाइए, और खुद का नोट्स अगर बनाइएगा तो उससे बेहतर कोई नोट्स नहीं होगा। और नहीं तो मार्केट में एक हज़ार नोट्स है, गूगल पर सर्च के लिए एक नहीं एक एक आध हज़ार पीडीएफ आपको मिलेगा, लेकिन वो सब बेकार है। और हम लोग कहाँ पर भागते हैं, नोट्स के पीछे भागते हैं। और कमेंट क्या करेंगे कि कोचिंग वाला पैसा खा गया, फोन नहीं उठाता है, तो कितना पैसा आप दे दिए हैं कोचिंग में, कितना पैसा दे दिए हैं बताइए। जो पेपर फोर का कोर्स पढ़ रहे हैं, क्या ये कोर्स पंद्रह सौ और दो हज़ार का है? जितना कोर्स आप पढ़ रहे हैं, क्या ये कोर्स पंद्रह सौ और दो हज़ार रुपये का है बताइए, सिंपल सी बात। और आप लोग कमेंट करते हैं कि कोचिंग वाला पैसा खा जाता है। हम लोग तो भरोसा करके एडमिशन लिए थे, अब एडमिशन यहाँ नहीं लेंगे, ठीक है, क्योंकि कोचिंग वाला जो है आपको बर्बाद कर दिया। क्यों बर्बाद कर दिया? कि दो साल का सिलेबस एक महीना में कंप्लीट करके नहीं दिया और पंद्रह सौ रुपये आपका कोचिंग वाला जो है आ गया। तो पंद्रह सौ रुपये और जो दो हज़ार रुपया देते हैं, कोई बहुत बड़ा ये अमाउंट नहीं है। और खास करके पेपर फोर के अगर सिलेबस की हम बात करें तो पूरा का पूरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ भरा हुआ है, पूरा का पूरा इलेवेंथ और ट्वेल्थ भरा हुआ है। अब आप ईमानदारी से बताइए कि इसी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के कोर्स को पढ़ने के लिए आप कितना पैसा खर्च किए थे? ईमानदारी से बताइए कि इस इलेवेंथ ट्वेल्थ के कोर्स को पढ़ने के लिए आप कितना पैसा खर्च किए थे। और उसके तुलना में अगर पंद्रह सौ और दो हज़ार रुपये आपसे एक कोर्स के लिए जाता है तो आप लोग कमेंट करते हैं कि कोचिंग वाला पैसा ठग लिया तो नोट्स नहीं दे रहा है। तो नोट्स तो मिल जाएगा, और ये सब बात जो आपको नोट्स मिल रहा है, पेपर फोर का भी नोट्स ऑफिस से नहीं मिल रहा है, ठीक है ना, पेपर थ्री तक का नोट्स I think office से मिल रहा है। लेकिन मेरा मानना यह है कि नोट्स में आप बहुत ज़्यादा यकीन नहीं कीजिए।
नोट्स तो बेहतर नोट्स है ही, इसमें तो कोई डाउट नहीं, पतंजलि नोट्स के लिए भी फेमस है और टीचर का रिजल्ट के लिए खैर कहना नहीं है, यहाँ पर बहुत रिजल्ट है, ठीक। और अभी बिहार में भी बहुत रिजल्ट हुआ है, बिहार में भी बहुत रिजल्ट हुआ है। कभी अगर आप कहिएगा तो आपको हम फ़ोन में मैसेज दिखा देंगे एक एक लोग का और फोटो के साथ आपको दिखा देंगे, ठीक है। बिहार में भी बहुत रिजल्ट हुआ है। लेकिन देखिए नोट्स कोई भी हो, प्रयास कीजिए कि नोट्स अपने हाथ से बनना चाहिए और जो नोट्स आप अपने हाथ से बनाते हैं उससे बेहतर कोई नोट्स होता नहीं है, ठीक है। और अपना नोट्स को आप जब भी खोलिएगा तो आपको समझ में आएगा और दूसरे के नोट्स को पढ़िएगा तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा मतलब समझ में नहीं आता, ये मेरा ऐसा मानना है। तो कोशिश ये कीजिए कि नोट्स को आप थोड़ा सा अपने से ही बनाएं, नोट्स पर ज़्यादा फोकस नहीं करें। चलिए, तो गैस लॉ की अगर हम बात करें तो जब गैस पर स्टडी करने के लिए कई सारे वैज्ञानिक आए तो वो अपना अपना नियम देते चले गए। कुछ वैज्ञानिकों का नाम हम लिख देते हैं, जैसे इसमें सबसे पहले आए बॉयल साहब, तो इनका जो नियम था इनको हम बॉयल्स लॉ के नाम से जानते हैं। दूसरे नंबर पर आए चार्ल्स साहब, तो इनके नियम को हम लोग चार्ल्स के नियम के नाम से जानते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पर आए गे लुसैक, एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था गे लुसैक, गे लुसैक, गे लुसैक लॉ, ये भी अपना एक नियम दिए, तो इनके नियम को गे लुसैक लॉ के नाम से जानते हैं। और चौथे नंबर पर जो वैज्ञानिक आए इनका नाम था एवोगैड्रो। क्या नाम था? एवोगैड्रो। और ये जो अपना नियम दिए इनको हम एवोगैड्रो लॉ के नाम से जानते हैं। तो गैस लॉ की हम जब भी बात करते हैं तो यहाँ पर चार वैज्ञानिक आए। कितने वैज्ञानिक आए? चार वैज्ञानिक आए। चलिए <clears throat> तो गैस लॉ की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर चार वैज्ञानिक आए, बॉयल साहब आए, चार्ल्स साहब आए, गे लुसैक आए और एवोगैड्रो लॉ मतलब एवोगैड्रो साहब आए। और ये चारों वैज्ञानिक गैस से संबंधित अलग अलग नियम को दिए। और जब चारों के नियम को हम लोग जोड़ देते हैं, चारों के नियम को जब हम लोग जोड़ देते हैं तो एक हम लोग बनाते हैं आइडियल गैस का इक्वेशन। क्या बनाते हैं? आइडियल गैस का इक्वेशन, यानी कि आदर्श गैस का समीकरण बनाते हैं। क्या बनाते हैं? आदर्श गैस का समीकरण। ठीक, तो देखिए ये अलग अलग जो वैज्ञानिक आए, गैस को जब ये स्टडी किए तो गैस के बारे में इनका क्या क्या कहना था, आइए एक एक करके हम लोग इनकी चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले आए कौन? बॉयल साहब। सबसे पहले कौन आए? बॉयल साहब। पूरा नाम इनका क्या है? तो पूरा नाम है इनका रॉबर्ट बॉयल।
तो देखिए क्या लिखा हुआ है, यह एक मौलिक गैस <clears throat> गैसीय नियम है, यह एक मौलिक गैसीय नियम है, यानी कि फंडामेंटल गैस लॉ है ये, और जिसकी खोज रॉबर्ट बॉयल के द्वारा सोलह सौ बासठ में की गई। तो यहाँ पर डेट इंपॉर्टेंट नहीं, डेट आप याद नहीं भी रखेंगे तो काम चलेगा, एग्जाम में डेट आपका नहीं पूछा जाता है। हाँ, PV is equal to NRT, वही आपका आइडियल गैस इक्वेशन है। चलिए, तो सबसे पहले अगर हम <clears throat> बॉयल्स लॉ की बात करें, ये रॉबर्ट बॉयल के द्वारा कब दी गई है, सोलह सौ बासठ ईस्वी में। अब देखिए बॉयल साहब क्या कहते हैं, ध्यान से समझिएगा इनके बातों को। ये कहते हैं कि for a given mass of ideal gas, यानी कि इनका कहना है कि अगर मास क्या हो, कांस्टेंट हो, मास क्या हो, कांस्टेंट हो। सबसे पहला बात तो ये बताया कि मास क्या हो, कांस्टेंट, मतलब कि आप गैस ले लीजिए एक केजी, दो केजी, चार केजी, जो भी आपको लेना है। For a given mass of ideal gas, pressure of a gas is inversely proportional to the volume of gas provided that the temperature remains constant. यानी कि इनका कहना है कि अगर मास आपका कांस्टेंट है और टेम्परेचर को भी आप क्या कर देंगे, कांस्टेंट कर देंगे, टेम्परेचर को भी आप क्या कर देंगे, कांस्टेंट कर देंगे, तो जो प्रेशर होगा ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा किसके, वॉल्यूम के। तो बॉयल साहब का नियम क्या है, देखिए यहीं से प्रश्न उठता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखेगा बॉयल्स नियम के अनुसार, क्वेश्चन दे देगा बॉयल्स, लिखना नहीं है, क्वेश्चन दे देगा बॉयल के नियम के अनुसार कौन सी कथन सही है, या फिर एक स्टेटमेंट दे देगा कि यदि प्रेशर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम की तो यह हो सकती है, चार ऑप्शन दे देगा, यदि ताप स्थिर रहे, यदि ताप परिवर्तनशील हो, यदि ताप अपरिवर्तनशील हो, या फिर ऐसे पर, मतलब इसी टाइप के ऑप्शन को बनाते हैं। तो बॉयल साहब का कहना है कि अगर मास आप कांस्टेंट रख रहे हैं और गैस का टेम्परेचर नहीं बदलना चाहिए, गैस का टेम्परेचर क्या कर देना है, कांस्टेंट, फिक्स टेम्परेचर कर दीजिए, तो प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे का क्या होगा, उल्टा होगा। यानी कि आप इसको यह भी बोल सकते हैं कि प्रेशर और वॉल्यूम को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आएगा, एक कांस्टेंट आएगा के। प्रेशर और वॉल्यूम का जो प्रोडक्ट है ये क्या आएगा, कांस्टेंट। तो इस हिसाब से आप लिख सकते हैं कि P1 और V1 जो है ये P2 और V2 के बराबर होगा। ठीक है, तो इसको आप लिख लेंगे नीचे वाला जो भी पॉइंट। हम्म, इससे क्या समझेंगे कि अगर V1 volume पर, अगर <clears throat> आप ऐसे समझिए P1 pressure पर अगर वॉल्यूम V1 है तो प्रेशर को अगर हम चेंज कर देते हैं P2 कर दिए तो वॉल्यूम V2 होगा, लेकिन दोनों का प्रोडक्ट हमेशा बराबर होगा, लेकिन टेम्परेचर आपका कांस्टेंट रहेगा तभी। टेम्परेचर को हम नहीं घटाएँगे बढ़ाएँगे। मान लीजिए कि पहले प्रेशर P1 था तो वॉल्यूम V1 था, अब उसी टेम्परेचर पर गैस को हम और कंप्रेस कर दिए और प्रेशर को क्या कर दिए, P2 कर दिए, तो वॉल्यूम V2 हो जाएगा और दोनों को अगर प्रोडक्ट निकालेंगे तो ये दोनों आपस में क्या आएगा, बराबर आएगा। यहाँ से न्यूमेरिकल बनते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो इस रिलेशन को भी आप क्या करेंगे, याद रखेंगे। देख लिए। चलिए, तो पहला था बॉयल साहब का नियम, एक बार इधर भी लिख देते हैं आपको। देखिए बॉयल साहब क्या बताएँ, तो अगर हम बॉयल्स लॉ की बात करें तो इनका कहना है कि टेम्परेचर को रखिए कांस्टेंट, टेम्परेचर को क्या रखना है, कांस्टेंट, यानी कि तापमान जो है इसको नियत रखना है, तो प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे का उल्टा होगा, यानी कि प्रेशर और वॉल्यूम का प्रोडक्ट क्या आएगा, तो कांस्टेंट रहेगा, नियत रहेगा। इस हिसाब से आप बोल सकते हैं कि P1 V1 जो है ये P2 V2 के बराबर होगा, ठीक है। अब देखिए <clears throat> क्वेश्चन दे देता है कि यदि किसी गैस का प्रेशर इतना है तथा इसकी आयतन इतनी है, यदि समान तापमान पर इसके प्रेशर को इतना कर दिया जाए तब इसकी आयतन क्या होगी। तब हम लोग इस फॉर्मूले का यूज करके ऐसे प्रश्नों को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं, ठीक। ये था बॉयल साहब का नियम। चलिए दूसरे नंबर पर जो वैज्ञानिक आए इनका नाम है, अच्छा अब इसको थोड़ा सा देखिए ग्राफिकली, इसको ग्राफिकली देखिए अगर प्लॉट करना हो, क्योंकि कई बार एग्जाम में ग्राफिकल क्वेश्चन भी दे देता है कि एक ग्राफ दे देगा और कहेगा कि कौन सा ग्राफ बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग सही है, ठीक। तो देखिए बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग हम लोग क्या देखें कि प्रेशर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वॉल्यूम के, ठीक है। अब देखिए तो अगर इसका ग्राफ बनाइएगा तो कुछ इस टाइप का ग्राफ बनेगा कि नहीं, क्योंकि इसका मतलब तो यही हुआ कि अगर आप वॉल्यूम को बढ़ाएँगे तो प्रेशर घटेगी और वॉल्यूम को घटाएँगे तो प्रेशर बढ़ेगा। गैस को आप कॉम्प्रेस किए, गैस को आप कॉम्प्रेस किए, दबा दिए, तो कॉम्प्रेस करने का मतलब आप क्या किए, वॉल्यूम को बढ़ाए, सॉरी कॉम्प्रेस करने का मतलब वॉल्यूम को आप क्या किए, घटाए, तो उस स्थिति में गैस की प्रेशर क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। यही कारण है कि जैसे जब आप अपने घर में एलपीजी सिलेंडर को इंस्टॉल करते हैं तो इंस्टॉलेशन के समय जो है आपका खाना जल्दी पकता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो भी गैस भरा हुआ है उसके पास प्रेशर बहुत हाई है, क्योंकि वो कॉम्प्रेस्ड है। लेकिन जैसे जैसे आपका गैस यूज होते जाता है <clears throat> उसकी वॉल्यूम बढ़ती चली जाती है, इसीलिए उसका प्रेशर घटता चला जाता है। और फिर देखिएगा जब गैस खत्म होने वाला होता है तो वो फिर धीरे धीरे लास्ट में कम प्रेशर के साथ जलता है।
तो ये जो ग्राफ है, मतलब कि देखिए <clears throat> वॉल्यूम को अगर हम बढ़ा रहे हैं तो प्रेशर हमारा क्या हो रहा है, घट रहा है, तो ये ग्राफ बताएगा। अब देखिए प्रेशर, प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का अगर आपसे ग्राफ पूछे, इसका अगर आप पूछे प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का, पी का मतलब प्रेशर और टी का मतलब टेम्परेचर। तो यहाँ पर एक चीज आपको क्या करना है कि टेम्परेचर को रखना है कांस्टेंट, टेम्परेचर को आप क्या करेंगे, कांस्टेंट रखेंगे। और इस कंडीशन में अगर प्रेशर को आप बढ़ा रहे हैं, प्रेशर को हम क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि वॉल्यूम क्या होगी, घटेगी। इधर लिख लीजिएगा प्रेशर, इधर लिख लीजिएगा वॉल्यूम, क्योंकि बॉयल्स लॉ का आप ग्राफ बना रहे हैं और टेम्परेचर आपका कांस्टेंट है, तो आप प्रेशर को बढ़ाइएगा तो वॉल्यूम क्या होगा, घटेगा। लेकिन अगर इसी में हम वॉल्यूम और टेम्परेचर का ग्राफ बनाएँ और यहाँ पर टेम्परेचर को हम क्या रखते हैं, कांस्टेंट, तो एट कांस्टेंट टेम्परेचर अगर आप वॉल्यूम को बढ़ाइएगा तो आपकी प्रेशर क्या होगी, घटेगी। तो यहाँ या ना, तो इस ग्राफ को भी कॉपी में बना लीजिए। देखिए ग्राफ में यही है कि इसको पकड़िए, अगर प्रेशर आपका बढ़ रहा है तो वॉल्यूम घटेगा, तो टेम्परेचर कांस्टेंट है, हम प्रेशर को बढ़ाए तो वॉल्यूम घटा। और वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर में देखिए, अगर वॉल्यूम को बढ़ाइएगा तो प्रेशर घटेगा, दोनों एक दूसरे का क्या है, उल्टा है। लिख लिए।
चलिए हो गया, आगे बढ़े। यहाँ तक समझ में आया किन्हीं को कोई कंफ्यूजन? चलिए तो आगे बढ़ते हैं और बिहेवियर की अगर हम बात करें, behaviour of ideal gas and real gas, तो देखिए आइडियल गैस और रियल गैस में काफी अधिक बिहेवियर होती है। अगर नॉर्मल टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो आइडियल गैस और रियल गैस में आप देख सकते हैं कि क्या है, डिफरेंस है। लेकिन जब हम हाई टेम्परेचर की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, एट हाई टेम्परेचर, तो देखिए <clears throat> ये वॉल्यूम वर्सेस प्रेशर का ग्राफ बनाते हैं और ये कब, तो ये हाई टेम्परेचर, यहाँ पर टेम्परेचर को हम कर देते हैं बहुत ही हाई, ठीक। तो हाई टेम्परेचर पर क्या है कि ये जो आपका आइडियल गैस का ग्राफ था, ये किसका ग्राफ है, तो ये ग्राफ है आइडियल गैस। तो रियल गैस भी हाई टेम्परेचर पर इसके करीब आ जाएगा, रियल गैस भी क्या हो जाएगा, इसके करीब आ जाएगा। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, रियल। यानी कि आप बोल सकते हैं कि एट हायर टेम्परेचर, एग्जाम में देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखिएगा कि आइडियल गैस और रियल गैस की बिहेवियर कब जो है सिमिलर होती है या फिर सेम होती है। तो जब टेम्परेचर हाई हो कि टेम्परेचर लो हो, तो टेम्परेचर हाई। अब ये कैसे पता चला, तो ये एक्सपेरिमेंट से पता चला, ये वैज्ञानिकों का एक्सपेरिमेंट है कि जब हम टेम्परेचर को बहुत हाई कर देते हैं तो आइडियल गैस और रियल गैस की बिहेवियर मिलनी शुरू हो जाती है। तो आप एक पॉइंट लिख सकते हैं नोट में, behaviour of, behaviour of ideal and real gas becomes similar, becomes similar at high temperature, becomes similar at, at high temperature. तो इसको भी आप लोग कॉपी में लिखिए और इस ग्राफ को भी आप लोग क्या करेंगे, बनाएंगे।
तो नियम को पढ़िए, जैसे बॉयल्स लॉ, तो बॉयल्स लॉ कहता है कि अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो प्रेशर और वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो एक बार पढ़ने से नहीं होगा, इसको पढ़िए और लिखिए, पढ़िए और लिखिए, बार बार पढ़िए और बार बार इसको कॉपी में लिखिए, जितना बार लिखिएगा उतना बार आपको याद हो जाएगा। बता देंगे आपको। अच्छा, ये याद रहेगा कि पी भी कांस्टेंट रहेगा बॉयल्स लॉ में, याद रहेगा। तो प्रेशर और वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा कैसे? तो आप आइडियल गैस का इक्वेशन देखते हैं, PV is equal to N R T. तो एन आपका क्या है, नंबर ऑफ मोल्स, ये तो फिक्स्ड होगा, ये कांस्टेंट वैल्यू होगा। आर को आप गैस कांस्टेंट बोलते हैं। अब बच गया एक वेरिएबल यहाँ पर टेम्परेचर। तो बॉयल साहब यही बात को बोले कि अगर टेम्परेचर को भी हम कांस्टेंट कर दें तो इधर वाला तीनों टर्म कांस्टेंट हो जाएगा क्या? तो इसी बात को ये बॉयल साहब बोले कि प्रेशर, सॉरी प्रेशर और वॉल्यूम जो है ये दोनों क्या हो जाएगा, सॉरी प्रेशर और वॉल्यूम का प्रोडक्ट अगर कांस्टेंट है कब, तो जब टेम्परेचर हम कांस्टेंट कर देंगे तब। तो इस हिसाब से प्रेशर और वॉल्यूम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। आइडियल गैस इक्वेशन को जब लिखेंगे तो वहां पर सबका नियम दिखाएंगे, चारों वैज्ञानिक का नियम कैसे सही हुआ ये भी आपको बतलाएंगे। चलिए, तो उम्मीद करते हैं कि इसको आप लिख लिए होंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट आ गया चार्ल्स लॉ, यानी कि चार्ल्स साहब का नियम। क्लास है क्या अभी, किस चीज का क्लास है? केमिस्ट्री का। अच्छा ठीक है, अभी रुकिए बाहर। चलिए देखिए चार्ल्स लॉ, चार्ल्स लॉ की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इसकी खोज जो है अलेक्जेंडर चार्ल्स के द्वारा की गई। किसके द्वारा? अलेक्जेंडर चार्ल्स के द्वारा की गई। और कब? तो सत्रह सौ सत्तासी में। अब इनका क्या कहना है कि for a given mass of ideal gas, यानी कि ये भी कहते हैं कि अगर आपका मास क्या हो, कांस्टेंट हो, मास को क्या रखना है, मास को रखना है कांस्टेंट, ठीक। तो जो वॉल्यूम होगा गैस का ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, एब्सोल्यूट टेम्परेचर के। कब? तो provided that the pressure remains constant. Charles law क्या कहता है कि अगर प्रेशर को भी हम कांस्टेंट कर दें, किसको कांस्टेंट कर दें, प्रेशर को। चार्ल्स लॉ के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो यहां पर अगर हम प्रेशर को क्या कर दें, कांस्टेंट, तो इस हिसाब से ये क्या कहते हैं कि देखिए वॉल्यूम जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, टेम्परेचर के। वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा टेम्परेचर के, ठीक। चलिए आइए यहाँ पर लिख देते हैं। <clears throat> देखिए ये बात हो गया बॉयल्स लॉ का, इधर लिख देते हैं चार्ल्स लॉ।
चार्ल्स लॉ यानी कि चार्ल्स साहब का नियम, ये क्या कहते हैं? तो इनका कहना है कि प्रेशर को आप रखिए कांस्टेंट। इसको कांस्टेंट रखना है? प्रेशर, दाब को आप अगर नियत रखेंगे तो यहाँ पर वॉल्यूम और टेम्परेचर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। वॉल्यूम और टेम्परेचर क्या होगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। यानी कि आप यहाँ से ये बोल सकते हैं कि वॉल्यूम और टेम्परेचर का जो रेशियो है ये क्या आने वाला है? तो ये आने वाला है कांस्टेंट। तो इनके हिसाब से आप ये बोल सकते हैं कि V one upon T one is equal to क्या हो जाएगा? V two upon T two. ऐसा बोल सकते हैं कि नहीं? तो चलिए चार्ल्स साहब के भी नियमों को आप साइड में हम्म दिख रहा है ना उसमें, आगे और दिखेगा क्लियर। चलिए अब एक बात समझिए, अगर हम बॉयल्स लॉ की बात करें, अगर हम बॉयल्स लॉ की अगर हम बात करें तो बॉयल्स लॉ में क्या आप ये लिख सकते हैं कि वॉल्यूम जो है, देखिए बॉयल्स लॉ में क्या आप लिख सकते हैं कि वॉल्यूम जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा प्रेशर के, हाँ या ना? तो इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर वन। और अगर बात हम करें चार्ल्स लॉ की, किसकी बात करें? चार्ल्स लॉ की अगर हम बात करें, चार्ल्स लॉ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे कि वॉल्यूम जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके? टेम्परेचर के, हाँ या ना? अब यहाँ से अगर दोनों को आप मिला दीजिएगा, यानी कि समीकरण एक और दो को अगर हम जोड़ करके देखें तो देखिए from equation one and two, from equation one and two अगर दोनों से हम देखें तो क्या आप ऐसा बोल सकते हैं कि volume is directly proportional to temperature upon pressure? बोलिए हाँ या ना? और इसको अगर आप लिखना चाहेंगे तो volume is equal to some constant into temperature upon pressure, यानी कि आप चाहें तो इसको अभी ऐसे भी लिख सकते हैं P V upon T is equal to क्या हो जाएगा? Constant. P V upon T is equal to constant. तो यहाँ से आप एक रिलेशन ये भी लिख सकते हैं कि P one V one upon T one जो है ये किसके बराबर हो जाएगा? P two V two upon T two के, हाँ या ना? तो इसको भी आप याद रखेंगे, इस पर भी न्यूमेरिकल एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए तो इसको भी कॉपी में पहले नोट करके लिखिए।
इस रिजल्ट को हम लोग कहाँ से लाए? तो इस रिजल्ट को हम लोग लाए चार्ल्स लॉ और बॉयल्स लॉ दोनों को जोड़ करके। चलिए ठीक है, तो इसको आप लोग नोट कर लेंगे, बाकी जो है समय थोड़ा हो चुका है तो बाकी चर्चा हम लोग करेंगे अगले क्लास में। Thank you to all of you. आप पीडीएफ भेज देंगे।